7.2.1 विकास की अवधारना यह मतलब नहीं है कि लोग सुखी यखूश होगे क्योंकि मनुष्य इतिहास के किसी भी दौर में सुखी या दुखी हो सकता है उनका मानना था कि विकास का वास्तुएक माननदण है मनुष्य की स्वतंत्रता में व्रिद्धी और जीवन में विकल्पों की प्रचूरता कि मनुष्य पहले से अधिक स्वतंत्र हैं और वा विभिन जीवन शैलियों के बीद चुनाव कर सकता है। 7.2.2 तर्क या बुद्धि का युग प्रबोधन के विचारकों का मानना था कि इस युग में तार्किक चिंतन धीरे धीरे मनुष्य के निर्णेयों को निर्धारित करता है ना कि अंध्विश्वास, धर्म या कुलीन व्यक्तियों का कहना। उनका मानना था कि तर्क की मदद से मनुष्य ना केवल किसी अधिकारिक वेक्ति या संस्था पर सवाल उठा सकता है और उनकी चानबिन कर सकता है बलकि उसकी मदद से मनुष्य विवेक्षील और सुख में जीवन भी जी सकता है। बुद्धी ही मनुष्य को सही रास्ता दिखा सकती है। इसलिए प्रबोधन का मुख्य मकसद लोगों में तर्क शक्ति जागरित करना और उसमें विश्वास जगाना है। ततकालीन विचारक होल बाग के शब्दों में हम मनुष्य में हिम्मत बांधें। उनमें अपनी ही बुद्धी में विश्वास जगाएं और सत्य की लालसा जगाएं ताकि वा अपने ही अनुभवों के आधार पर निर्णा लेना सीखें और किसी दूसरे के द्वारा प्रे ज्ञानिक ज्ञान ही सही ज्ञान है। विज्ञान से उनका तातपरिथा ऐसे निश्कर्ष जिन पर अवलोकनों वो प्रयोगों के आधार पर तारकिक रूप से पहुचा गया हो और जिनका सपस्ट प्रमाण हो। किसी दैवी संदेश या आध्यात्मिक ज्ञान की की तरह से जान सकते हैं। इसके लिए किसी धर्मगरंत या तथा कथित ज्ञानिके उपदेशों की नहीं बलकि प्रयोग, अवलोकन और तर्क की जरूरत है। प्राचीनकाल तथा मद्धकाल में ज्ञान के सह संबंध में यह माना जाता था कि वाकिवल चीजों का व्यवस् प्रबोधन के विज्ञानिकों के अनुसार ज्ञान का उद्धेश सूची बनाना नहीं बलकि चीजों के कारणों को समझना है। अब क्यों वह कैसे जैसे सवाल कहीं अधिक महत्वण हो गये हैं। वे मानते थे कि इस ज्ञान के मदद से हम नई तकनिकों को विक्सित कर सकत हैं जिन से जीवन अधिक सुख में हो सकता है।